बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में हमारा टॉपिक एक और Monetary Policy गोल के बारे में है और वो Monetary Policy गोल है एक्सचेंज रेट स्टेबलाइजेशन, कि एक्सचेंज रेट को स्टेबल होना चाहिए। एक्सचेंज रेट से मुराद आपकी करेंसी की प्राइस किसी और करेंसी की टर्म में, जैसे रुपीस टू डॉलर, ये एक्सचेंज रेट कहलाएगा, रुपी प्राइस ऑफ वन डॉलर जैसे ये एक्सचेंज रेट है, तो इसको स्टेबल होना चाहिए। ये भी Monetary Policy का एक ऑब्जेक्टिव हो सकता है। तो पहले हम ये देखेंगे कि एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी की इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों सेंट्रल बैंक इसको ऑब्जेक्टिव बनाना चाहेगा, क्यों Monetary Policy का ये ऑब्जेक्टिव हो सकता है। ठीक है, तो आज के दौर में, आज के मॉडर्न वर्ल्ड में countries are more dependent on international trade. आप अपने घर में देख लें, अपने बाजार में देख लें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंपोर्टेड हैं और हमारी बहुत कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो हम बाहर भेजते हैं और फॉरेन से हम बहुत सारी चीज़ें परचेज करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आज के दौर में ट्रेड बहुत ज़्यादा है, कंट्रीज एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं बहुत ज़्यादा। तो अगर एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएट करेगा, आप उसे प्रॉपरली फोरसी नहीं कर पाएंगे फ्यूचर में, तो जो फ्यूचर में ट्रेड के डिसीजंस हैं वो उसकी बेस पे इफेक्ट होंगे। तो अगर ट्रेड के डिसीजंस इफेक्ट होते हैं तो आपका पूरा बिजनेस साइकिल जो है या बिजनेस सर्कल जो है वो इफेक्ट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक बिजनेस करता हूं, उसका एक इंपोर्टेड इनपुट है, तो अगर मैं अपनी 10 साल की प्लानिंग करूं या 5 साल की प्लानिंग करूं बिजनेस की, और उसमें मैं अपने इंपोर्टेड रॉ मटेरियल या इंपोर्टेड इनपुट को भी बीच में काउंट कर रहा हूं, तो मैं उसकी प्राइस को कैसे फोरकास्ट करूं, क्योंकि वो तो डॉलर में आएगा, वो तो फॉरेन एक्सचेंज में मुझे परचेजिंग करनी पड़ेगी इंपोर्टेड आइटम, लेकिन फॉरेन एक्सचेंज की प्राइस क्या होगी हमारे मुल्क में अगर वो अनसर्टेन है, तो इसका मतलब यह है कि मैं अपना प्लान प्रॉपर नहीं बना पाऊंगा, क्योंकि मुझे तो यही नहीं पता कि हमारा एक्सचेंज रेट कहां जाके रुकेगा पांच साल के अंदर, दस साल के अंदर, जो भी मेरा बिजनेस प्लान है। तो इसका मतलब है एक्सचेंज रेट की फ्लक्चुएशन यह बिजनेसेस की प्लानिंग के लिए इंतहाई जो है वो खतरनाक हो सकती हैं। बिल्कुल उसी तरीके से एक और चीज याद रखें कि एक्सचेंज रेट की एक ट्रू वैल्यू होती है, यानी कि जितना उसे होना चाहिए एक्चुअली इकोनॉमी के फंडामेंटल्स के हिसाब से। अगर जो है वो आपकी करेंसी की वैल्यू उससे ज्यादा हो जाए जो आपकी करेंसी की ट्रू वैल्यू होनी चाहिए, तो हम कहते हैं कि आपकी करेंसी ओवर वैल्यूड हो गई है। तो जिस मुल्क की करेंसी ओवर वैल्यूड हो जाती है उसका प्रॉब्लम ये होता है कि उसकी एक्सपोर्ट्स कम हो जाती हैं और उसकी इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं। ठीक है, और स्पेशली फिनिश्ड गुड्स की इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं, जिसका नुकसान ये होता है कि इकोनॉमी जो है उसके अंदर एक्सटर्नल अकाउंट का इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है।
ठीक हो गया। या आपका जो कंट्री है वो गुड्स एंड सर्विसेज में फॉरेन कंपटीशन लूज कर जाता है, वर्ल्ड मार्केट में कंपीट नहीं कर पाता। इसी तरीके से एक और एक्सचेंज रेट से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है कि अगर आपकी इकोनॉमी में एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएट कर रहा है तो इसका मतलब है बहुत ज्यादा डिप्रिसिएट या एप्रिसिएट करेगा। अगर आपकी करेंसी डिप्रिसिएट होती जा रही है तो उसका नतीजा ये होगा कि आपकी इकोनॉमी में इन्फ्लेशन रेट ज्यादा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जितनी आपकी करेंसी डिप्रिसिएट होती है इसका मतलब है उसकी वैल्यू कम होती है, तो आपकी इकोनॉमी में प्राइसेस बढ़ने लगती हैं, इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम सामने आ जाता है। इसका मतलब है appreciation problem, depreciation problem, over valuation, under valuation problem, fluctuation problem. तो एक्सचेंज रेट को स्टेबल होना चाहिए और अपने फंडामेंटल वैल्यूज के ऊपर होना चाहिए। ठीक हो गया। अब सेंट्रल बैंक एक्सचेंज रेट को कैसे स्टेबलाइज कर सका? हमारे क्वेश्चंस दो ही होते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्टिव क्यों इंपॉर्टेंट है और सेंट्रल बैंक उसको कैसे अचीव कर सकता है उस ऑब्जेक्टिव को। तो यहां पे भी हम यही कहेंगे कि सेंट्रल बैंक कैसे एक्सचेंज रेट को कंट्रोल कर सकता है। तो याद रखें इसकी दो अप्रोचेज हैं, एक डायरेक्ट अप्रोच, एक इनडायरेक्ट अप्रोच। डायरेक्ट अप्रोच ये है कि सेंट्रल बैंक के पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स होते हैं, उन रिजर्व्स के थ्रू सेंट्रल बैंक मार्केट में इंटरवीन कर सकता है, जिसे हम कहते हैं central bank intervention in the foreign exchange market. अब ये भी ओपन इकोनॉमी के अंदर हम ज्यादा ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन यहां पे आप इतना समझ लें कि अगर आपकी इकोनॉमी में जो करेंसी है उसमें टेंडेंसी है कि वो डिप्रिसिएट हो रही हो। अब आपकी करेंसी कब डिप्रिसिएट होती है? जब फॉरेन करेंसी की डिमांड ज्यादा हो आपकी करेंसी के मुकाबले में और फॉरेन करेंसी की सप्लाई कम हो आपकी करेंसी के मुकाबले में, तो क्या होगा कि आपकी करेंसी की चूंकि डिमांड कम है और रिलेटिव सप्लाई ज्यादा है, तो आपकी करेंसी में टेंडेंसी होगी डिप्रिसिएशन की। तो अगर सेंट्रल बैंक अपने रिजर्व्स में से मार्केट के अंदर सेल कर दे फॉरेन एक्सचेंज को, डॉलर्स को फॉर एग्जांपल, तो जो कमी थी फॉरेन एक्सचेंज की मार्केट में वो पूरी हो जाएगी, तो जो फॉरेन एक्सचेंज की प्राइस बढ़ रही थी वो प्राइस का बढ़ना रुक जाएगा। इसका मतलब है सेंट्रल बैंक इंटरवीन करके एक्सचेंज रेट का बढ़ना या करेंसी की डिप्रिसिएशन को रोक सकता है। बिल्कुल इसी तरीके से अपोजिट भी हो सकता है कि चूंकि एप्रिसिएशन भी आपकी करेंसी की खतरनाक हो सकती है बहुत सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज के लिए, तो जब आपकी इकोनॉमी में बहुत ज्यादा एप्रिसिएशन की टेंडेंसी हो तो सेंट्रल बैंक उसके अपोजिट कर सकता है जो उसने डिप्रिसिएशन के लिए किया था। और वो क्या कर सकता है कि सेंट्रल बैंक फॉरेन एक्सचेंज को बाय करना शुरू कर दे मार्केट में से, अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स बिल्ड करे, तो जो आपकी करेंसी की एप्रिसिएशन हो रही थी और फॉरेन करेंसी की आपके कंट्री में डिप्रिसिएशन हो रही थी वो रुक जाएगी। तो इसका मतलब है सेंट्रल बैंक जो है वो कंट्रोल कर सकता है एक्सचेंज रेट को। लेकिन एक बात याद रखें कि ये जो डायरेक्ट अप्रोच है जो सेंट्रल बैंक इंटरवेंशन के थ्रू होती है, ये तभी सक्सेसफुल हो सकती है स्पेशली डिप्रिसिएशन की टेंडेंसी के केस में, जब आपके पास ह्यूज फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हों।
क्योंकि सेंट्रल बैंक को फॉरेन एक्सचेंज जो है वो मार्केट में इंजेक्ट करना पड़ता है अपनी करेंसी की डिप्रिसिएशन को रोकने के लिए। तो अगर स्टेट बैंक, जैसे हमारा केस में स्टेट बैंक ऑफ Pakistan है या दुनिया का कोई भी सेंट्रल बैंक हो, उसके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ही कम हो तो वो फिर मार्केट में फॉरेन एक्सचेंज इंजेक्ट नहीं कर पाएगा, तो ये डायरेक्ट अप्रोच जो है वो फेल हो जाएगी। तो हम इनडायरेक्ट अप्रोच भी देख सकते हैं। इनडायरेक्ट अप्रोच ये होती है कि सेंट्रल बैंक के पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है Monetary Policy का, जो कि शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट है। हम टूल्स पढ़ चुके, हम Goals जो है वो पढ़ रहे हैं और Goals के बाद हम वैसे इंस्ट्रूमेंट पे ही जाएंगे। तो इंस्ट्रूमेंट सेंट्रल बैंक का शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट होता है। अब ये जो इंटरेस्ट रेट है इसके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, international investments, across the border investments, वो डिपेंडेंट होती हैं। जैसे अगर आपकी इकोनॉमी में इंटरेस्ट रेट बढ़ जाए, जैसे हम कहें डोमेस्टिक इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, तो डोमेस्टिक एसेट्स जो हैं, जो आपकी करेंसी में एसेट्स हैं, उनका रेट ऑफ रिटर्न बढ़ गया, तो वो फॉरेनर्स के लिए अट्रैक्टिव हो जाते हैं। जब वो फॉरेनर्स के लिए अट्रैक्टिव होते हैं तो इसका मतलब यह है कि फॉरेनर्स आपके कंट्री में इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं जब रेट ऑफ रिटर्न आपके कंट्री में ज्यादा हो। तो जितनी करेंसी आपके मुल्क में फॉरेन की आती जाएगी, तो जो फॉरेन करेंसी की सप्लाई कम थी वो बढ़ गई। जब वो बढ़ गई तो जो करेंसी डिप्रिसिएट हो रही थी आपकी लोकल करेंसी, उसकी डिप्रिसिएशन रुक जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि इनडायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट के थ्रू भी, यानी कि डायरेक्ट डॉलर इंजेक्ट करके भी करेंसी को स्टेबल किया जा सकता है, अपनी करेंसी को फॉरेन एक्सचेंज इंजेक्ट करके, और इंटरेस्ट रेट बढ़ा के भी इसको स्टेबल किया जा सकता है। ठीक है, तो इसका मतलब है जब भी करेंसी में टेंडेंसी हो कि वो डिप्रिसिएट कर जाएगी तो सेंट्रल बैंक से इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जब करेंसी में टेंडेंसी हो एप्रिसिएशन की, लोकल करेंसी को में एप्रिसिएशन की टेंडेंसी हो, तो सेंट्रल बैंक्स अपने इंटरेस्ट रेट कट कर देते हैं। ठीक है, तो इसमें एक फायदा यह है कि जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे डिपेंडेंस थी डायरेक्ट अप्रोच की, इसमें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स डायरेक्टली कहीं यूज नहीं होंगे, तो उसके ऊपर डिपेंडेंस नहीं रहती। लेकिन एक प्रॉब्लम इसका भी है इनडायरेक्ट अप्रोच का, और वो ये प्रॉब्लम है कि अगर सेंट्रल बैंक एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज करता रहे तो जो उसके डोमेस्टिक ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको सम टाइम सेक्रीफाइस करना पड़ता है। तो Monetary Policy की इंडिपेंडेंस नहीं रहती, यानी कि वो एक्सटर्नल फ्रंट पे जो टारगेट्स हैं एक्सचेंज रेट की फॉर्म में उसको अचीव कर रहा है, लेकिन वो जो डोमेस्टिक फ्रंट पे इश्यूज हैं, जैसे प्राइसेस का इशू हो सकता है, जैसे अनएम्प्लॉयमेंट इशू हो सकता है, तो उसका फिर फोकस डोमेस्टिक इकोनॉमी से हटके एक्सटर्नल इकोनॉमी में चला जाएगा। Thank you.